हेलो दोस्तो आपके अपने चनल इस टॉक यात्रा मिद्विस साल पे आप सभी का स्वागत है दोस्तो इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं पेटियम के उपर यहाँ पर हम लोग डिसकस करने वाले हैं वैसे आपको यहाँ पर मालूम होगा कि इस company के results यहाँ पर हम लोगों को देखने को मिले थे जो कि हम लोगों को यहाँ पर खराब देखने को मिल रहे थे लेकिन market के response की अगर यहाँ पर हम लोग बाते करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि उनके result पर जो response था वो हम तो जो ओपनिंग थी वो काफी डाउन में होने चाहिए लेकिन ऐसा यहां पर नहीं हुआ इसकी जो ओपनिंग है वो मैं आपको बता दू कि 941 ठीक है 945 पर यहां पर देखने को मिला है लेकिन उसके बाद आप यहां पर देख सकते हैं कि इसमें एक अच्छी जंप एक सकते हैं कि market ने इनके जो result थे उसको यहां पर accept किया है एंड उसको एक positive sign यहां पर दिया है ऐसा हम मान के चल सकते हैं यहां पर आप यह कह सकते हैं कि market में pressure के कारण इसमें हम लोगों को भी थोड़ा सा volatile यहां पर देखने को मिला है तो जैसा कि मैंने यहां पर बाते किये क हमको यहां पर paytium selected market में confusion देखने को मिला है तो चलिए अभी हम लोग चलते हैं सीधे उस news के उपर तो दोस्तों अभी यहां पर हम लोग सीधा news के उपर आगा जिसमें आप यहां पर देख सकते हैं कि paytium stock volatile as brokers mix on results तो यहां पर देखिए एकी line में सारी चीज़े हमको देख प्रती प्रती किरिया है ठीक है वो थोड़ा सा mix up type का हम लोगों को देखने को मिला है जिसकी वज़ास से हम लोगों को paytium का जो stock आज हम लोगों को देखने को मिला है वो volatile से यहां पर देखने को मिल जा रहा है मतलब एक बड़ा confusion यहां पर देखने को हम को मिलना है जो कि आप देख सकते हैं कि आज ही की डेट का एक बच के 16 मिनट का ये नियूस देखने को मिलना है जिसमें अगर हम लोग बाते करें तो मैं आपको यहाँ पर देखाना चाहूंगा कि हमारे जो पहले ब्रोकर है ठीक है दो ब्रोकर के बारे में बाते करेंगे ज्यादा नहीं क्यों अंडर परफॉर्म यहाँ पर किया हुआ है ठीक है देन यहाँ पर आप यह भी देख सकते हैं कि उन्हों ने इसका जो टारगेट है वो 700 यहाँ पर दिया हुआ है जो कि परजेंट टाइम से अगर देखा जाए तो 22% डाउन पर हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है ठीक है तो इनके हिसाब से इनको ऐसा लगता है कि पेटियम में हम लोगों को यहाँ पर गिरावट देखने को मिल सकती है जो कि परजेंट टाइम के लेवल से ठीक है 700 तक यहाँ पर जा सकती है ऐसा इनको यहाँ पर लग रहा है इसलिए इनों ने इनको अंडर फॉर्फ बाते करें ठीक है तो इनके तरफ से हम लोगों को दो अलग अलग वेबसाइट से मैंने न्यूस देखी है तो यहाँ पर बता दे रहाँ दूसरा आपको मैं ऐसे ही यहाँ पर बता दूँगा ठीक है तो यहाँ पर गोल्ड में सेच की अगर हम लोग बाते करें तो इन्हों पर बढ़ा करके 1460 रुपए यहां पर कर दिया है मतलब 53% उपर का यह हम लोगों को यहां पर current के रेट से देखने को मिल रहा है तो इनको ऐसा लगता है कि इसमें हम लोगों को मतलब इसमें इस company में potential है यह उपर की और यहां पर जा सकती है देन जो दूसरी अपडेट है इनिसिलेटेड है ठीक है वो मैं आपको बता जो कि उन्होंने बुल रन में अगर हम लोग बाते करें बुल रन केस में अगर हम लोग बाते करें तो इस stock में 119% तक की यहां पर तेजी देखने को मिल सकती है ऐसा Goldman Sachs का यहां पर मानना है ठीक है या नहीं होता है वो तो आने वाले समय में हम लोगों को देखने को मिल लागा लेकिन ओवराल यहां पर हम लोग देखें तो यह जो headline दोस्तों वो काफी सच साबित यहां पर हो रही है कि यहां पर जो broker से दो तो उनकी अगर हम लोग बाते करें वो पेटियम से लेटेट का अपने company के उपर यहाँ पर आ गए है ठीक है पेटियम के उपर सो दोस्तों जैसा कि बहुत सारे लोग यहाँ पर सोच रहेंगे कि मतलब इसमें क्या हम लोग को fresh entry करनी चाहिए या नहीं तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि यह जो company है वो loss making देखने को मिल ल रहते इसी वज़ा से आज market ने इनको यहाँ पर हरा निसान दिया हुआ है क्योंकि ऐसा यहाँ पर माना जा रहा है कि यहाँ पर जो revenue हुए वो अगर ऐसे ही बढ़ता रहा तो एक दिन ऐसा भी यहाँ पर हम लोगों को देखने को मिल रहा कि यह company जो loss में हम लोगों को देख रहे हैं एंड उनका जो नजरिया है वो long time का हम लोगों को देखने को मिल आ है एंड ऐसा possible भी यहाँ पर लगता है ठीक है लेकिन मेरी अपनी खुद की जो बात है मैं अपने हिसाफ से जो चीज़े देखता हूं किसी company में तो उस हिसाफ से अगर मैं देखू तो इस company को मैं अभी तो यहाँ पर नहीं खरीदने वाला हूं जब इसके performance थोड़ा सा हमको अच्छे देखने को मिलेंगे ठीक है उसके बाद मैं इसमें buy करने से लेटर यहाँ पर सोचूंगा देन यहीं पर अगर हम लोग बाते करें जो भी लोग इस company में यहाँ पर लिश्टेड देखने को मिले तो आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा buy on dips लगा करके थोड़ा सा मल यहाँ पर खरीद लिजिएगा क्योंकि यहाँ पर मुझे लगता है कि यह company कुछ टाइम के बाद market थोड़ा सा normal होने दीजिए तो इसमें थोड़ी हमको rally जरूर से यहाँ पर देखने को मिलनी चाहिए वो market के उपर है market कब यहाँ पर normal हो रहा है वो उसके उपर depend यहाँ पर करेगा ठीक है तो देखा जाए तो यहाँ पर आपको पेटियम से लेटेट सबी चीज़े यहाँ पर बता दिये गए हैं सो मिलते हैं next video next topic के साथ तब तक करिए जाहिन